Today we are going to talk about D H T hair transplant और जो इसका पूरा नाम है वो है Density Hair Transplant. आ, दो तरीके से ट्रांसप्लांट हैं इसके अंदर, D H T and D H I. Please don't confuse on this topic, क्योंकि D H I में डायरेक्ट हेयर इम्प्लांट होता है और उसको साइमल्टेनियसली इम्प्लांटेशन प्रोसेस भी बोलते हैं। D H T is quite different from it. D H T के अंदर आपको एक अच्छी डेंसिटी का ट्रांसप्लांट दिया जाता है, उसमें साइमल्टेनियसली ग्राफ्टिंग नहीं की जाती है, है ना। और D H T एक बहुत ही अच्छा प्रोसेस है क्योंकि आपको नॉर्मली आप जो ट्रांसप्लांट के अंदर देखते थे तो उसके अंदर कहीं ना कहीं पे आपको, अगर हम बात करें कि छोटे से एरिया में हमने बहुत सारे ग्राफ्ट ना लगाते हुए स्कैटरिंग रख दी, दूर दूर ग्राफ्ट को लगाया, तो पेशेंट हमारे पास आते थे, कंप्लेन करते थे कि सर ये बहुत दूर दूर ग्राफ्ट हैं और ये मतलब मुझे वो डिजायर्ड लुक नहीं मिला कहीं ना कहीं पे जो मुझे चाहिए था। In D H T you get your desired look, but D H T के अंदर एक ये भी आपको समझना है कि D H T के अंदर एक ये भी कारण है कि आपको एक छोटे एरिया में ट्रांसप्लांट करना हो then D H T is good. जो डेंसिटी है आप स्मॉल रीजन में काफी अच्छी दे सकते हैं और मैं ये मानता हूं कि आप हाफ स्कैल्प तक कवर कर सकते हैं D H T के थ्रू एक सिटिंग में, उसके बाद आप नहीं कवर कर पाते हैं क्योंकि एक दिन के अंदर आप उस मतलब यूं कहें कि आप नहीं कर पाते, क्योंकि एक्सट्रैक्शन का जो प्रोसेस है आपको एक दिन में चार हज़ार ग्राफ्ट तक मैक्सिमम एक्सट्रैक्टेड हो पाते हैं। आप अगर बात करें चार हज़ार, चार हज़ार पाँच सौ, पाँच हज़ार मैक्सिमम, जो सिंगल डे की हम बात करें तो चार से पाँच हज़ार ग्राफ्ट तक ही केवल निकाले और लगाए जा सकते हैं। तो ये एक थोड़ा सा लिमिटेशन होने के कारण D H T एक दिन में पूरे स्कैल्प पे नहीं हो सकता। और D H T की सबसे खासियत ये है, या यूं कहें कि उसकी आ, सुंदरता, कि आफ्टर ट्रांसप्लांट आपको कुछ भी ऐसा देखने को या आपको कोई गैपिंग या आपको कोई भी किसी भी तरीके की कोई डेंसिटी में कॉम्प्रोमाइज नहीं करना पड़ता है। As you can see in the video which is running, और आप वीडियो में भी देख सकते हैं जो चल रहा है। इसके साथ साथ D H T के अंदर आपको ये भी मिलता है कि हमने उसके अंदर थोड़ा सा एक चेंज और किया है, we combined two to three process in it, और हम उसके अंदर आपको जो D H T देते हैं वो सेवन टू एट मंथ्स में कंप्लीट आपको लुक देता है, एक डेंस लुक, है ना। और आपने आप ये हमारे पेशेंट्स के वीडियो में भी देख सकते हैं, काफ़ी सारे वीडियोस भी हैं, आप उसमें भी देख सकते हैं। अगर D H T से रिलेटेड कोई और क्वेश्चन आपको पूछना हो या आपके माइंड में हो, then you can generally go and ask it to me, और आप हमारे कमेंट बॉक्स पे भी कमेंट कर सकते हैं, हम आपको रिप्लाई देंगे उसके अंदर। Thank you.